हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे बिना मात्रा वाले शब्द, यानी जिसमें मात्राएं नहीं आती उन शब्दों को कैसे लिखते हैं और उनका उच्चारण कैसे किया जाता है। पहले जानेंगे हम दो वर्ण वाले शब्दों को। हमारे सामने चित्र दिए गए हैं। इन चित्रों के माध्यम से दो वर्णों वाले शब्दों को हम पढ़ते हैं। पहले चित्र में क्या है? फ ल फल, र थ रथ, न ल नल, घ र घर, ज ल जल। इन सब में दो वर्ण आए हैं और दो वर्णों के मेल से बनकर एक शब्द बन गया जिसका कोई ना कोई अर्थ है। कुछ और इसी तरह हम दो वर्णों के शब्द पढ़ते हैं। खग, त न तन, क ह कह, क ल कल, घ र घर, म ग मग, थ न थन, र ह रह, ब ल बल, क र कर, ड ग डग, फ न फन, स ह सह और ह ल हल, प र पर, प ग पग, घ न घन, व ह वह, न ल नल, न र नर, ज ग जग, ज न जन, त ह तह, ज ल जल, भ र भर, ठ ग ठग, म ग मग, य ह यह, फ ल फल, ह र हर, न ग नग, ध न धन, अ ह अह, प ल पल, च र चर। तो चलिए दो वर्णों वाले शब्दों का हम अभ्यास करते हैं। इसके लिए हम क्या पढ़ेंगे? हट मत कर एक अध्याय पढ़ते हैं। इसमें क्या कहा है? दक्ष दक्ष, उठ उठ, छह बज गए, अक्ष जय आ गए, बस आ गई, बस पर चढ़, हट मत कर। अब आते हैं बच्चों तीन वर्णों वाले शब्दों पर। इसका अर्थ है तीन वर्णों के मेल से बनने वाला एक शब्द जिसका अर्थ होता है। हमारे सामने चित्र दिए गए हैं, उनके जरिए समझते हैं। पहले चित्र में क्या है? ब त ख बतख, तीन वर्णों से बन गया बतख शब्द। क ल श कलश, क म ल कमल, सड़क, सड़क, महल, महल। देखा, तीन तीन वर्णों से एक नए शब्द का निर्माण। आइए कुछ और ऐसे ही तीन वर्णों वाले शब्द पढ़ते हैं। गरम, चरण, गगन, कपट कपट, अगर, नरम, तरण, मगन, लपट, मगर, धर्म, शरण, सगन, झपट, जहर, करम, भरण, चमन, रपट, नहर, परम, करण, नमन, सकट, लहर, शरम, मरण, पवन, पटक, शहर, भरम, वरण, रमन, लटक, कहर। ये सारे तीन वर्णों वाले शब्द हैं। आइए तीन वर्णों वाले शब्दों को हम एक अध्याय के ज़रिए समझने का प्रयास करते हैं। इस अध्याय का नाम है अमन और नमन। अमन और नमन नहर पर चल। अमन, नमन, नहर, ये तीनों तीन वर्णों वाले शब्द हैं। एक मगर आ गया, इधर उधर मत टहल। इसमें मगर, इधर उधर टहल, इसमें भी तीन वर्ण है। बहस मत कर, अकड़ मत, झगड़ मत। बहस, अकड़, झगड़, ये तीनों क्या है? तीन वर्णों वाले शब्द। तो देखा बच्चों, कितना आसान है वर्णों को मिलाकर तीन वर्णों में बदलना और एक शब्द का निर्माण करना। चलिए आते हैं अब चार वर्णों वाले शब्द पर, यानी चार वर्णों के मेल से बनने वाले एक शब्द। कुछ चित्र सामने हैं हमारे, उन्हें पढ़ते हैं। थर्मस, चार वर्ण और एक शब्द बन गया थर्मस। शलजम, शलजम, एक शब्द बना शलजम। अजगर, अजगर। बरगद, बरगद। बरतन, बर्तन। देखा कितना अच्छा है। अब ऐसे ही हम चार वर्णों से मिलकर एक नए शब्द का निर्माण करना सीखते हैं और समझते हैं कौन-कौन से वो चार वर्णों वाले शब्द हैं। खटमल, जलचर, नटखट, बचपन, सड़सठ, कटहल, थलचर, सरपट, पचपन, अड़सठ, मलमल, अफसर, खटपट, अड़चन, उनसठ, परमल, अजहर, झटपट, करतन, इकसठ, हलचल, हलधर, खटखट, धड़कन, गड़बड़।
मखमल, नभचर, करवट, उबटन, अचरज, जलथल, अजगर, सलवट, उपवन, सर्कस। आइए चार वर्णों के शब्द एवं एक अध्याय में पढ़ते हैं। इसका नाम है उपवन चल। गणपत झटपट चल, बड़बड़ मत कर। इसमें गणपत, झटपट, बड़बड़ ये तीनों चार वर्णों वाले शब्द हैं। उपवन तक चल, बरगद पर मत चढ़, कसरत कर। इसमें उपवन, बरगद, कसरत ये तीनों में चार वर्ण हैं और एक नया शब्द बना है। तो देखा बच्चों, कितना आसान है वर्णों से नए शब्द का निर्माण करना। चाहे दो वर्णों से एक शब्द बनाइए, तीन वर्णों से शब्द बनाइए और चार वर्णों से शब्द बनाइए। इस पाठ में हमने यही सीखा कि वर्णों से नए शब्दों का निर्माण कैसे किया जा सकता है और बहुत आसान है, जैसा उच्चारण करना है वैसे ही लिखना है और नए शब्दों का निर्माण हो जाता है। उम्मीद करती हूँ वर्णों का निर्माण आप सीख गए होंगे। अब आप इसका अभ्यास स्वयं कीजिए।